सैनी की नई सरकार में किसका दबदबा मंत्री मंडल में किसकी कितने हिस्सेदारी मंत्री पत की रेस में कौन किस पर पड़ा भारी हर्याने में बीजेपी को मिली एतिहासिक जीत के बाद नई सरकार का शपत गरंड भी एतिहासिक रहा नायव सिंग सेने इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं वीधी द्वारा स्तापित भारत के सुधान के परती सची सर्दा और निश्चा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अक्षुन रखूँगा अन्य अवस्था में मैं प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगे रख्षा मंत्री राजना सेंग्, केंद्रे सडक परिवान मंत्री नीतिन गडकरी और बीजेपी अध्यक्ष नड़ा शपत गरण के साक्षी बने इनके अलावा प्रदेश के 19 में मुख्यमंत्री बने नायप सिंग्षैनी के इस्षपत डण समारों में 18 राजियों के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री मौजूद थी इतनी बड़ी संक्या में जनसमु जो आध लाखों की संक्या में जनसमु ने इस पल का जो आनन्द लिया है और एक एतियासिक राजनितिक गठना करा में हरियाना की राजनीती में जो हरियाना की जनता का प्यार और प्रेम लोगपिरे प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी जी के दिल में बसा है ये उसकी जीत है लोगों के प्यार और प्रेम की जीत है मोदी जी की नीतियों की जीत है 28 साल पहले 1996 में सियासत की रिंग में कुदे नायव सिंग सेनी को बीते 10 सालों में हर बड़ी काम्याबी हासिल हुई 2014 में पहली बार नारायनगर से बिधायक बने 2019 में पुरुछेतर सीट से जीत कर संसत पहुँचे 12 मार्श 2024 को पहली बार हर्याना के मुख्यमंत्री बने और 7 महिने 5 दिन बाद 17 अक्टूबर 2024 को दूसरी बार सीएमपद की शपत ली पंचकुला के शालिबार गार्डन मिहुए शपत गर्ण समारों में मुख्यमंत्री के साथ 13 मंत्रियों ने भी शपत ली जिन में से 11 कैबिनेट और 2 राज्य मंत्री बनाए गए हैं लेकिन बड़ी बात ये है कि महिपाल धांडा को छोड़कर पिछली सेनी सरकार में कोई भी मंत्री नहीं था हाना कि इन में से 5 खटर सरकार में मंत्री रह चुके हैं और साथ चेहरे ऐसे हैं जो पहली बार मंत्री बने हैं मंत्री मंदल के जरिये जातिये समीकरण को साधने की भी सधी हुई कोशिस की गई है मुख्य मंत्री सहित 5 मंत्री OBC समुदा ऐसे हैं दो दलीत, दो जाट और दो ब्राम्हन मंत्री बनाए गए हैं एक पंजाबी, एक वैश्य और एक राजपूत को भी मंत्री मंदल में जगह मिली है अब देखें कि मुख्य मंत्री सहित 5 OBC मंत्री कौन-कौन है मुख्य मंत्री नायव सिंग सैनी, सैनी समुदा ऐसे आते हैं जो इस बार लाडवा सीच से जीत कर विधान सभा पहुँचे हैं विधान सभा के डिप्टी स्पीकर रह चुके रणवीर गंगवा कुमार जाती से हैं जो बरवाला से विधायक हैं पहली बार मंत्री बने राजेशनागर गुरजर जाती से हैं जो तिगाओं सीच से विधान सभा पहुचे हैं उन्हें राजे मंत्री बनाया गया है राव नर्बीर सिंग यादव जाती से हैं 2014 से 2019 तक खटर सरकार में मंत्री थे बारशापूर से छटी बार विधायक बने हैं अटेली से पहली बार विधायक और फिर मंत्री बनी आरती राव भी आदव जाती से हैं जो केंद्रे मंत्री राव इंद्रजीत की बेटी है वहीं मंत्री मंदल में शामिल दो दलिक चेहरे हैं कृष्णा लाल पमार और कृष्ण कुमार बेदी कृष्णा लाल पमार राजी सभा सांसद रहे इसराना सीट से जीते और छटी बार भी धायक बने पमार 2014 से 2019 तक मनोहर लाल खटर की सरकार में भी मंत्री थे वहीं इस बाद नर्वाना सीट से जीत कराए कृष्ट कुमार वेदी भी 2014 से 2019 तक मनोहरलाल खटर सरकार में मंत्री थे 2019 में चुनाव हार गए थे तो खटर ने उन्हें अपना राजनितिक सलाहकार बनाया था वहीं मंत्री मंदल में शामिल किये गए दो ब्रामन चेहरे डॉक्टर अर्बिंद शर्मा और गौरव गौतम है हुड़ा के गड़ गोहाना से जीत कराए डॉक्टर अर्बिंद शर्मा चार बार सांसद रहे हैं वहीं पहली बार परवल से विधायक बनने के बाद राज्य मंत्री गौरव गौतम भाजपा के वरिष्ट नेता डॉक्टर अनिल जैन के नीजी सचीव रह चुके हैं मंत्री मंडल में जाट चहरे के तौर पर महिपाल धांडा और सुर्ती चौधरी को जगह दी गई है पानी पसे तीसरी बार विधायक बने महिपाल धांडा पिछली सेनी सरकार में भी मंत्री थे वहीं तोशाम से पहली वार विधायक और फिर मंत्री बनी सुरती चौधरी राजसभा सांसत किर्ण चौधरी की बेटी पुर मुख मंत्री बंसिलाल की पोती है मंत्री मंदल में पंजाबी समुदाय से अनिलविज को जगह मिली है अमबाला कैंट से विधायक अनिलविज खटर सरकार में 2014 से मार्च 2014 तक साहनौ साल तक मंत्री रहे साथ बार के विधायक अनिलविज प्रदेश में बीजेपी के सबसे सीनियर नेता हैं जिन्होंने खुल कर सीम पत पर भी दावेदारी की थी मंत्री मंदल में वैश समुदाय से विपुल गोयल को जगह मिली है फरीदाबाद से विधायक विपुल गोयल खटर सरकार में भी मंत्री रह चुके हैं वही राजपूर जाती से श्याम सिंगराना को मंत्री बनाया गया है रादावर से विधायक स्याम सिंगराणा पहली बार मंत्री बने है अपनी सरकार को 36 बिरादरियों की सरकार बताने वाली बीजेपी ने मंत्री मंडल के जरीए हर बर्ग को साधने की कोशिस की है अंकित उदानी, निउजेटीन, हरियाणा